राधे राधे दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हाम आपको एक बेहत चमतकारी उपाय बताने जा रहे हैं यह उपाय आप धन प्राप्ति के साथ साथ घर में बरकत लाने के लिए भी कर सकते हैं तो आएए वीडियो को लाश्ट तक देखे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन पे क्लिक करे तक आने माली वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले दोस्तों पहला उपाय है धनलाब के लिए किसी भी सुक्रवार की साम गुलाब के फूल में कपूर का टुकड़ा रख कर जला दे कपूर के जल जाने के बाद उस फूल को मा लक्षमी को चड़ा दे ऐसा करने से आपकी घर में धनलाब अवश्य होगा दोस्तों वही पर मनो कामना पूर्ती के लिए दूसरा उपाय है किसी सुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार के दिन हनुमान जी को इग्यारा ताजे गुलाब के फूल अरपित करे ऐसा लगातार इग्यारा मंगलवार तक करे गुलाब के इस तोटके से बजरंग बली प्रशन होकर सभी मनो कामनाई पूरी करते हैं दोस्तों वही पर तीसरा उपाय है घर में बरकत लाने के लिए घर में बरकत लाने के लिए मंगलवार के दिन लाल चंदन, लाल गुलाब और रोली को एक लाल कपड़े में बांध ले इसके बाद इसे किसी हनुआन मंदिर में एक सप्ता के लिए किसी भी मंदिर में रख दे इसके बाद इसे घर की तिजोरी या फिर दुकान के गले में रख दे गुलाब के इस टोटके से घर में बरकत होगी साथ ही पैसा बरबाद नहीं होता है दोस्तों वही पर चोथा उपाय है रोग दूर करने के लिए अगर घर में किसी सदसी की सेहत में सुधाल नहीं हो रहा है तो ऐसे में एक पान के पत्ते में गुलाब के फूल और बता से रख कर रोगी के उपर से 11 बार उतार कर किसी चौराहे पर फेक दे इस तोटके से रोगी की इस्थिती में सुधार होगा दोस्तों वहीं पर पांचवा उपाय है कर्ज से छुटकारा पाने के लिए दोस्तों कर्ज से छुटकारा पाने के लिए लाल रंग के पंखुडियों वारे पांच गुलाब के फूल को सफेद कपड़े में चारो कोने पर चार गुलाब के फूल को बांध दे पाँचवा फूल इस कपड़े के बीच भाग में बाद दे इसके बाद इसकी पोटली बनाकर किसी बहती हुई नदी में प्रवाहित कर दे दोस्तों गुलाप के इस टोटके से जल्द ही कर्ज से छुटकारा मिल जाता है साथी घर में सुख समरिधी पढ़ती है दोस्तों उम्मीद करती हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है मिलते हैं कुछ अगली जानकारियों के साथ तब तक के लिए रादे रादे नमस्कार